नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं कब्ज से अगर हो रहा है पेट में दर्द तो इस एक नुस्खे से आप घर पर ही इसका इलाज कर सकते हैं। आइए जान लेते हैं इस बारे में। आप सभी को मैं बता चुका हूँ और एपिसोड्स में भी कि पेट हर बीमारी का जड़ होता है, यानी कि आपके शरीर को पूरी एनर्जी कहीं से मिल पाती है तो उसका माध्यम होता है पेट। और अगर आपका पेट स्वस्थ नहीं है, पेट में कब्ज है, यानी कि इंटरनली आपके शरीर के हर अंग को प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाएगी। इसीलिए पेट का स्वस्थ रहना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए आइए आज जान लेते हैं पेट में अगर दर्द हो रहा है कब्ज की वजह से तो आपको क्या करना चाहिए। अच्छे जीवन के लिए ज़रूरी है अच्छा स्वास्थ्य। इस संबंध में कहावत मशहूर है जैसे कि हेल्थ is wealth, पहला सुख निरोगी काया इत्यादि, ऐसे बहुत सारे कथन हैं। अधिकतर बीमारियों की वजह से होती हैं, यानी कि पेट की बीमारी होने की सबसे बड़ी जो वजह होती है वो होती है असंयमित खान पान। अगर आपके खान पान में गड़बड़ी है तो आपको पेट की प्रॉब्लम होनी ही है। जी हाँ, गलत खान पान के कारण कभी-कभी पेट में दर्द होने लगता है। इस हमारे वॉइस ओवर में आप इसी बारे में जानेंगे और कैसे इसे दूर कर सकते हैं इस बारे में। यूँ तो पेट दुखने के अलग-अलग कई कारण हो सकते हैं, लेकिन आमतौर पर पेट दर्द का एक मुख्य कारण अपच, मल सूख जाना, गैस बनना यानी वात प्रकोप होना और लगातार कब्ज का बने रहना होता है। पेट दर्द को दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाय हैं जो दर्द तो दूर करते ही हैं, साथ ही साथ पेट की क्रियाओं को भी ठीक करते हैं। आइए जानते हैं इन्हीं प्रयोगों के बारे में, यानी कि पेट दर्द के लिए कुछ एक आसान घरेलू उपचार के बारे में। पेट दर्द में हींग का प्रयोग काफ़ी लाभकारी होता है। दो ग्राम हींग थोड़े से पानी के साथ पीस करके पेस्ट बनाएं। नाभि पर और उसके आसपास इस पेस्ट को लगा दें, यानी कि लेप लगाएं। इससे आपको पेट दर्द में राहत मिलेगी। अजवाइन को तवे पर सेक लें और काले नमक के साथ पीस करके पाउडर बनाएं। दो से तीन ग्राम गर्म पानी के साथ दिन में तीन बार लेने से पेट का दर्द दूर होता है। पेट के दर्द को दूर करने के लिए ये बेहद ही कारगर औषधि है। इसके अलावा जीरे को तवे पर सेकें और दो से तीन ग्राम की मात्रा गर्म पानी के साथ दिन में तीन बार लें। इसे चबा करके खाने से आपको लाभ होता है। पुदीने और नींबू का रस एक एक चम्मच लें। इसमें आधा चम्मच अदरक का रस और थोड़ा सा काला नमक मिला करके उपयोग करें। दिन में तीन बार इस्तेमाल करें, पेट दर्द में आपको आराम मिल जाएगा। इसके अलावा सूखी अदरक मुंह में रख करके चूसने से भी पेट दर्द की समस्या दूर हो जाती है। बिना दूध की चाय पीने से भी कुछ लोग पेट दर्द में आराम महसूस करते हैं, पर यह सभी के लिए प्रयोग नहीं हो सकता है।
कुछ लोगों को इससे लाभ जरूर होता है। अदरक का रस नाभि स्थल पर लगाने और हल्की मालिश करने से भी पेट दर्द, एसिडिटी यानी कि अम्लता से हो रहा हो तो पानी में थोड़ा सा मीठा सोडा डाल करके पीने से फायदा होता है। पेट दर्द निवारक चूर्ण बनाएं। इसके लिए भुना हुआ जीरा, काली मिर्च, सौंठ, लहसुन, धनिया, हींग, सूखी पुदीना पत्ती सबकी बराबर मात्रा लेकर के बारीक चूर्ण बनाएं। इसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाएं। खाने के बाद एक चम्मच थोड़े से गर्म पानी के साथ लें। पेट दर्द में आशातीत आपको लाभ प्राप्त होगा। एक चम्मच शुद्ध घी में हरे धनिए का रस मिला करके लेने से पेट की सभी व्याधियां दूर हो जाती हैं। अदरक का रस और अरंडी का तेल प्रत्येक को यानी कि दोनों को एक एक चम्मच की मात्रा में लेकर के दिन में तीन बार आपको सेवन करना है, इससे काफ़ी लाभ होगा। अदरक का रस एक चम्मच, नींबू का रस दो चम्मच लेकर उसमें थोड़ी सी शक्कर मिला करके प्रयोग करें, पेट दर्द में लाभ होगा। दिन में दो से तीन बार ये प्रयोग आप अपना सकते हैं, यानी कि इस औषधि को लें तो फायदेमंद होगा। अनार पेट दर्द में फायदेमंद होता है। अनार के बीज निकालें, थोड़ी मात्रा में नमक और काली मिर्च का पाउडर डालें उसमें और दिन में दो बार इसे लें, आपको लाभ होगा। मेथी के बीज पानी में भिगोएं, पीस करके पेस्ट बनाएं और इस पेस्ट को 200 ग्राम दही में मिला करके दिन में दो बार लें। इससे पेट के हर तरह के विकार नष्ट हो जाते हैं। पेट के विकारों को दूर करने के लिए ये समझिए तो एक तरीके से महाऔषधि के रूप में कार्य करती है। इसबगोल के बीज दूध में चार घंटे भिगोएं, रात को सोते समय लेते रहने से पेट में मरोड़ का दर्द और पेचिश ठीक हो जाती है, यानी कि गैस भी इसके मदद से आपके पेट का कंट्रोल हो जाता है। सौंफ में पेट का दर्द दूर करने के गुण होते हैं। पंद्रह ग्राम सौंफ रात भर एक गिलास पानी में भिगोएं, छान करके सुबह उस पानी को खाली पेट पी जाएं, यानी कि निहार मुंह लेना है। काफ़ी गुणकारी होता है ये। आयुर्वेद के अनुसार हींग दर्द निवारक और पित्तवर्धक होती है। छाती और पेट दर्द में हींग का सेवन बेहद लाभकारी होता है। छोटे बच्चों के पेट में दर्द होने पर एकदम थोड़ी सी हींग को एक चम्मच पानी में घोल करके पका लें, फिर बच्चे की नाभि के चारों ओर लगा दें। कुछ देर बाद दर्द दूर हो जाता है। नींबू के रस में काला नमक, जीरा, अजवाइन चूर्ण मिला करके दिन में तीन बार पीने से पेट दर्द में आपको आराम मिलता है। ध्यान रहे, कभी-कभी पेट में दर्द किसी बीमारी या गंभीर समस्या के कारण भी हो सकता है, इसीलिए लगातार पेट में अगर दर्द रह रहा है आपके, तो आपको चिकित्सक की सलाह लेनी बहुत ज़रूरी है, यानी कि चेकअप करवाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको एक या दो दिन ऐसे जनरली दर्द हो गया तब तो ये प्रयोग आपके लिए बेहद ही लाभकारी हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि कई दिनों से आपकी ये समस्या चली आ रही है तब आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है आपको कोई बड़ी बीमारी हो रही हो या कुछ दिक्कत हो रही हो, इसलिए बेहद ज़रूरी हो जाता है उस टाइम पर डॉक्टर से परामर्श लेना। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।